मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने सचवाले में राज संपत्ती विवाग की बैठक लेती हुए अधिकारियों को निजदेश दिये हैं सियम ने कहा जो भी कार किये जा रहे हैं उन्हें सुनियों जी तरीके से गुड़वत्ता के साथ निर्धारित समय सीमा में करें ताकि कम खर्चे से अधिक आउटपुट मिल सके इसके साथ ही मुख्योंत्री ने राज संपत्ती विवाग के प्रस्तोती करण पर नाराजगी ज जानकारी की अनुसार मुसलाथार बारिश के कारण दो गाइट समय 14 परेटक लापता होने की ख़वर मिल रही है ख़वरे की तरसर मरसर जिल के पास 14 परेटक फसे हुए हैं इन्हें बचाने के लिए पहल गाम से वचाव दल को रवाना किया गया है आपको बता दें कि ग्यारा परेटको का एक दल तरसर मरसर छेतर में घूमने और ट्रेकिंग करने के लिए गया था लेकिन इलाके मभारी वारिश के कारण पर टको से कोई संपर्क नहीं हो पा रहा है पर एटको के लापता होने की ख़वर मिलते ही जिला प्रसासन ने रैस्क्यू टीम को मौके पर रवाना किया और रैस्क्यू उप्रेशन शुरू कर दिया गया है श्री नगर के बीच दच्छर कश्मीर के उचाई वाले छेतर में इस्तितिया छेतर उसी मार्ग में पढ़ता है जहां पावित्र अवानाद गुफा इस्तित है केविनेट मंत्री और मसूरी विधाय गड़ेश जोशी ने मंडल कारिश्मती के सदस्यों के साथ बैठक की जिसमें मंडल के विकास कारियों की चर्चा और आगामी चुनाव की रूप रेखा को लेकर बात की गई केविनेट मंत्री ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भारती जन्ता पार्टी है जिसमें आगामी कारक्रमों को लेकर चर्चा होती है वही अगनीपत के सवाल पजोशी ने कहा कि यह योजना देश के हित में है प्रदेश में अगर अगनीपति योईना का विरोध हुआ है तो वो कॉंग्रेस के लोगों और N.S.U.I. के कारकरताओं ने किया है इसलिए भारत की सेना का मद्बूत होना बड़ा ज़रूरी है माराष्ट में पैदा होई सियासे संकट के बीच उत्रहकंट के पूर्व सीम और सांजा तीरस सिंग रावत ने बड़ा बयान दिया है अल्मोडा पहुंचे पूर्व सीम तीरस सिंग रावत निकाहक की प्रधान मंतरी ने निमोदी ने विकास कर देश को आगे बढ़ाया है जिससे हर ग्रक्ति आज भाजपा की सरकार को चाहता है उन्होंने कहा कि माराष्ट की जनता भी भाजपा की सरकार चाहती है दरसल संसतीरस सिंग रावत आज एक कारप्रम में शामिल होने अल्मोडा पहुंचे थे अल्मोडा से नसीम एहमद की खास रिपोर्ट पूरा देश को विकास की और आगे बढ़ाया है तो हर जन चाहता है कि हर जगए भाजपा हो तो हमारे हाथों को मजबूती मिलेगी और अपना भी विकास होगा मुख्यमंती पुस्कर सिंग दामी ने ग्राफिक एरा में आईजित 15,16 वी उत्राखन राजविज्यान और तखनिकी कौंग्रेस का शुभारम किया है कारप्रम को संबोधित कर सीम ने कहा कि हम सब का प्रयास होना चाहिए किस तरह की मंधन कारक्रम सिर्फ आज़न तक सीम इतना रहें इस कारक्रम से आईटी की छेत्र में प्रदेश के आगे बढ़ने का मार्ग प्रशष्ट होगा उन्होंने कहा कि प्रधान मंतरी नरिद्वोधी की नितर्तु में बीते आठ सालों में भारत ने विज्ञान और तकनीकी की छेत्र में नई कीत्मान हासिल किये हैं नई सिक्षा नीती लागू की गई है जो की हर पहलू को किंद्रित कर बनाई गई है वो तरह खंड को अग्रणी राज बनाने के लिए विज्ञान एबं प्रधुगी की छेत्र से जुड़े सभी वेग्यानिक और सोधार्तियों की सुझाव आमंदित हैं इस दोरान यूसी ओस्टी के महानिदेशक डॉक्टर राजिन धुबाल ने ग्राफिक एरा गुरूप के चेर्मेन प्रोफिसर डॉक्टर कमल धंशाला वेविन निसंस्तानों से जुड़े वेग्यानिक सोधार्तियों और चात चात्राय मौजूद रही आएसे अधिक संपती मामले में आरोपित आईएस रामविलास ज्यादब बुधवार को देहरदून विजिलेंस ओफिस पहुचे और अपना वयान दर्ज करवा कर अधस्तावेज सोपे हैं इस मौके पर रामविलास ज्यादब के वकील अबनग शर्मा ने उनका बचाव करते हुए मीडिया को बताया कि रामविलास ज्यादब को उत्तरा खंड उच दिया एले ने आदेश दिये थे कि वा विजिलेंस ओफिस में जाकर अपने वयान दर्ज कराएं और समदित दस्ता बेज भी सोपे हैं इसी के तहट आई एस विजिलेंस ओफिस पहुचे हैं साथी कल हाई कोर्ट में विजिलेंस के भी पक्स मागया गया है गुरबार को हाई कोर्ट जाएंगे अब कोर्ट में देखते हैं कि आखिर होता क्या है रामला स्यादब पर जो आरूप लग रहे थे वो अज्जांस में सायुग नहीं कर रहे हैं जबकि कोई भी पत रामला स्यादब के पास नहीं पहुचा है उसका जवाब दिया गया एक और सवाल पर कहा कि नियालय का आदेश शर्वों पर है उसकी पूरी तरह पालंद किया जाएगा उनको जो है मानीनी उच्छे नहालय उतरा खडने उनको आदेश पारित किया है कि उनको जो है उतरा खडने या विजलेंस में अपना बयान दर्ज करने हे तू और संबंदित दस्ता वे उपलब्द कराने हे तू निर्देशित किया गया है तो उसी का नुपालन में हम लोग यहां पहुंचे हुए तो आपको लुक्त है कि फूरा सही हो करेंगे विजिलेंस के नाम करेंगे। आज जब कोड का निर्देश और कोड की शरण में तो निश्चित रूप से कोड में संपर किया जाएगा। अगर सही साबित जायता है तो बिलकुल नए संगत जो भी आचरण होगा उसके ओपर कारे करेंगे। को बंदरों से बचाने के लिए यथा संबब तकनीक का उपयोग किया जाए। सियमने टाइगर रेजियर उप संदक्षित छेत्रों और ने परेटन वन छेत्रों में भी परेटकों के बरताव के संब्ध में गाइडलाइन बनाने के निदिश दिये हैं। बैठक में वन मंत्री सुबोध उनियाल, विधायक रेणू वेष्ट, अनिल नोटियाल सहे तमाम अधिकारी उपस्तित रहे। मांसून की दस्तक के साथ ही केदारनाथ यात्रा की रफ्तार धीमी हो गई है, विटेक सप्ता में प्रतेक दिन तरसनातियों की संक्या घट रही है, साथी बाजारों में पैदल मारगवा केदारपुरी में यात्रियों का दवाब पहले जैसा नहीं है, वहिस्वान मांसून की दस्तक के साथ ही केदारनाथ में यात्रियों की संख्या में भी कमी आने लगी है डैस्क रिपोर्ट, MKN News रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फिर होंगी हाजर गंगोत्री और यमनोत्री के तट पर बसा उत्तराखंड वैदिक सहस्कृति की विरासत को समेटे हैं महत्वपूर्ण तीर्थिस्थलों के प्रदेश उत्राखंड में हैं इसलिए इस प्रदेश को देव भूमी में कहा जाता है हास्त शिल्प हद करगा और परेटन उत्राखंड की प्रमुक व्यापार हैं जिन्हें सरकार में बढ़ावा दे रही है भारत की सबसे उची परवत चोटी नंदा देवी उत्राखंड में हैं तो विश्व प्रसिद फूलों की घाटी भी यही है राजनेती परिपेक्षम उत्राखंड की सबसे अलग भूमी का है सरकार किसानों को बढ़ावा देने और हित में कई काम कर रही है अंतराश्य इस्तर पर उत्राखंड अपनी सबसे अलग पहचान रखने वाला प्रदेश है जिसकी हर खबर आप देखते हैं सच के साथ सच की बात के साथ ब्रेक के बात खबरों में आपका एक बार फिर से स्वागत है नैनिताल मार्ग पर लाल मिट्टी के निकट अनेंतित कार होकर पेट से जाठक रहे दुर्गटा में कार सबार 6 लोग घायल हो गए वही कार में सबार एक बच्चे को मामूली चोटा आई हैं जबकि 4 गंभी रूप से घायल हैं मामले को लेकर ब्लॉक प्रुमुक रवीक कन्याल का कहना है कि शासन पर शासन को सूचना देने के बाद भी कोई घटना इस्तर पर नहीं पहुंचा पर एटक स्वंबार को नैनिताल से घूम कर घर वापस जा रहे थे इसी बीच उनकी कार काला ढूंगी नैनिताल मार्ग में लाल मिट्टी के समीप असंतुरित होकर पेट से टकरा गई मुई घायलों को अपातकाली ने 108 सेवा की मदद से हलगवानी हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है काला ढूंगी से मुकेश चिमबाल की रिपोर्ट अगनिपत योजना पर देश में मचे हंगामे की बीच भाजपा की राष्टी महास्टेप केलास विजयवरगी के बयान का ब्रोज शुरू हो गया है अलमोडा में आक्रोश्टित युवाउने ब्रोध करते हुए कहा कि नेता बयान बाजी कर रहे है युवाउने कहा कि पिछली दो साल से सेना के लिखित भरती नहीं कराई गई है जिससे बेरोजगार युवाड डिप्रेक्शन में जा रहे हैं इस दोरान भारी संक्या में पुलिस वर मौजूद रहा रानिके सयुक्त मजिस्टेट जैकिशन गोबिन सिंग महरा अस्पताल का निक्षन करने पहुचे इस दोरान उन्होंने अस्पताल में भरती मारीजों से उनका हाल चाल जाना और अस्पताल की विवस्ताओं के बारे में जानकारी ली जिसके बाद उन्होंने अस्पताल प्रभंधन और करमचारियों को चरूरी दिशा निर्देश दिये खबर अब पॉडिस है जहां कॉलेज जकेटी में प्रभंधन सम्ती के चुनाओं को लेकर कई खामिया सामने आई हैं बताया जाता है कि विध्याले में प्रभंधन सम्ती के चुनाओं 26 मार्श को संपन हुए थे चुनाओं के पादर्शीना होने के मामले को लेकर सामाजिक कारकरता राजे शिंग राजा कोली ने सिक्षा मंत्री वाव आयुक्त गड़वाल मंडल से शिकायत की है महीं सिक्षा मंत्री वाव आयुक्त ने माजमिक सिक्षा गड़वाल मंडल महावीर विष्ट को जांस के निदिश दिये थे जांस में पाया गया कि विध्याले प्रभंध सम्ती के गठन का चुनाओं निया मानुसार नहीं हुआ था पॉर्डी से मुकेज वचेती की रेपोर्ट बनाये गया है और प्रसासक योजना के तहर्ट चुनाओं नहीं कराएगी तो मैंने जिला देकारी जी को आयक्दु जी को और बिदायक और मंत्री जी को सबको मैंने लेटर लिखा था, शिकायटी पत्र लिखा था, उसके बाद उन्होंने सब ने जाँचादी कारी बना दिये, अपर मिदेश सक्वाइब के लालकुआ के रेलवे कॉरसिंग गेट पर रेलवे सुरक्षा बलने अभियान चलाते हुए, फाटक के नीचे से बाइस निकालने वालों पर शिकंजा कता है, इस दोरान भाजपा के मंडल महमंत्री राजकुमार सेतिया का बेटा दबंगई दिखाते हुए निकलने का प्रयास कर रहा था, जिसे मौके पर मौझूद आर्पीएफ की महिला उपन रिक्षक मानिशा मीडा ने पक होती रही, लेकिन आर्पीएफ ने किसी की एक ना सुनी और कारवाई करते हुए पांच मौटर साइकलों को जब्त कर नियालाय में पेस किया है इसको बहुत गलत बात है, यहां के इधर बिन्नु खत्ता है, राजीम नगर है, सेंचुरी पेफर मिल है, प्रही कलोनिया है, इधर लोगों को जाने का रस्ता यही है उत्राखन जल विद्धूत निगम भरष्टाचार के मामले में एक बार से सुर्कियों में है, इस बार मामला डाक पत्तर के वियासी जल विद्धूत परियोजिना से जुड़ा हुआ है दरसल व्यासिजल विदुत परियोजना में जब पावर हाउस और शुरंग निर्माड का कारी चल रहा था तब हत्यारी नमक जगह पर एक डंपिंग जौन बनाया गया वहीं इसमें डंपिंग जौन का मलवा यमना नदी में ना गिरे इसको लेकर हत्यारी में 40 लाख रुपए का जूट मैंटिंग तैयार किया गया जिसमें प्लांटेशन का कारी करवाया गया ताकि प्लांटेशन से मलवे को नदी में जाने से रोख सकें लेकिन यहां की हकीकत कुछ और ही बाया कर रही है डंपिंग आर्ड पर जंगली घास के अलावा और कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था सवाल ए उठता है कि यद विभाग द्वारा जूट मेंटिंग और प्लांटेशन के लिए 40 लाख रुपए खर्च किये गए हैं तो अब प्लांटेशन यहां पर दिखाई क्यों नहीं दे रहा है वह जब मामले को लेकर जल विद्धुत परियोजना एडी राजी अगरवाल स बात की चोरों ने अपना पला जाड लिया विकास नगर से इंदरपाल सिंग की रिपोर्ट अलमोडा में चोरी के एक बड़ी वारता सामने आई है चोरों ने एक सिक्षिका की सूने मकान से 14 लाख की चोरी को अंजाम दिया है घर में रखे सोने के जेवर और नगदी पर च से चलाता है बेंक का लॉन होने के चलते उसने इस वारतात को अंजाम दिया था अलमोडा से नसीम अहमद की रिपोर्ट इसमें कल हमारे एक अफ़यार दर्जवी थी कि एक घर से जो एंटीडी शेतने पढ़ता है इसमें दिन में चोरी हो गई और वो परिवाद जिसे साधी के लिए कुछ आबुसन रखे हुए थे वो सबार समान चोरी हो गया इस पर हमारी जो ठाना पुलिस की टीम और एसोज होने और चादी के अभुसन से एक कैमरा था वो सारा माल बरामत कर लिया गया है अगली खबर सितार गंज से है जहां दजनाग हासे में बाइक सबार की मौत हो गई है पताया जा रहा है कि यह हासा उस बक्त हुआ जब बाइक सबास शक्ति फर्म के सिरसा रोड पर अपने घ खोसित कर दिया घटना की जानकारी मिलते ही पोलिस मौके पर पहुंची और सब को अपने कबजे में लेकर पंचनामा बनाया फिलाल सब को पोश्ट मार्टम के लिए भेज दिया है रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद फिर होंगी हाजिर गंगोतरी और यमनोतरी के तट पर बसा उत्तराखंड वैदिक सहस्कृति की विरासत को समेटे है महतोपूर्ण तीर्थिस्थनों के प्रदेश उत्तराखंड में हैं इसलिए इस प्रदेश को देव भूमी में कहा जाता है हास्त शिल्प हद करगा और परेटन उत्तराखंड की प्रमुक व्यापार हैं जिन्हें सरकार में बढ़ावा दे रही है भारत की सबसे उची परवत चोटी नंदा देवी उत्तराखंड में हैं तो विश्व प्रसिद फूलों की घाटी भी यही है राजनेती परिपेक्श में उत्तराखंड की सबसे अलग भूमी का है सरकार किसानों को बढ़ावा देने और हित में कई काम कर रही है अंतराशी इस तर पर उत्तराखंड अपनी सबसे अलग पहचान रखने वाला प्रदीश है जिसकी हर खबर आप देखते हैं सच के साथ, सच की बात के साथ ब्रेक के बात खबरों में आपका एक बार फिर सस्वागत इन दोनों कालसी बन प्रभाग छेतर के तिमली रेंज मटक माजरी छेतर में जंगली हाथियों का जुन्ड उत्पात मचा रहा है मिली जानकारी के अनुसार हाथियों ने तिमली रेंज की जंगलों में बन विवाग के लगाए तार और प्लांटेशन की नुकसान पहुचाया है वह जंगल में पास हाथियों की जुन्टे ग्रामीन इलाकों में भी तहसत का माहौल बना हुआ है जंगली हाती नेशनल हाइवे पर किसी को नुकसा न पहुचाये इसके लिए बन विवाग करमचारियों ने हातियों को खदेडने का प्रियास दी किया है विकास नगर से इंदफाल सिंग की रिपोर्ट अलमोडा में सांकिकी और कारिकरम का तीन दिवशी शिविर का शुभारम किया गया है शिविर में सांकिकी की पचास अधिकारी का सरवेक्षन किया जाएगा जिसमें सिक्सा सूचना हाउस वर्ल्ड की आर्थिक पहलूँ के साथ ही आयुश मंत्राले के लोगों और और सदी के उपयों की गढ़ना का सर्वेक्षन होगा जिसकी रिपोर्ट सरकार को भेजी जाएगी अलमोडा से नसीम एहमाद की रिपोर्ट सर्वेक्षन यह है जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो यूनेटेड नेशन्स के तौर पे हम लोग भारत में इसका जो आंकड़ा कलेक्ट करते हैं और इंडैसेज जेनरेट करते हैं ग्लोबल नैशनल और लोकल लेविल का उसके लिए कैंप्स का सर्वे किया जा रहा है जिसमें हमारा तीन टॉपिक्स मेंनली कवर हो रहा है एक तो एजुकेशन रिलेटेड है एक आईटी यूजेज और तिसरा आपका हाउसवल्ड कंजम्शन रिलेटेड है महराष्ट से बड़ी ख़बर सामने आई है जा महराष्ट के राजपाल को अस्पताल में भरती कर आया गया है वहीं राजनितिक संकट के बीच राजपाल का अस्पताल ट्रिलाइंस में लाज़ जारी है आपको बता दें राजपाल भगस्तिंग कोश्यारी मंगलवार बुधवार दर्मियानी रात कोरोना संक्रमित पाए गए हैं डैस्क रिपोर्ट एमकेन न्यूज सिया की माने तो बैठक से आठ मंत्री गाइब रहे हैं बैठक से पहले संजय राउत की इशारा कर चुके हैं विदानसवा भंग होने की दिशा में जा रही है वहीं सूरत से गुहाटी पहुंच चुके एकनाज सिंदे अब अपने 746 विधायकों के होने का दावा कर रहे हैं ये बाला साहिब ठाकरे का हिंदु तो छोड़ा नहीं है मैं चाहता हूं कि उद्दब ठाकरे बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाए सिंदे ने जिन 40 विधायकों के बारे में काहा है उसमें 7 ने जली विधायक शामिल हैं सूबे में जारी है स्यासी घमासान के बीच कॉंग्रे पासवान के सपत ग्रेंड समारों में शามिल हुए इस दोरा नगरपालका की नव निर्वाचित अद्यक्ष पासवान ने मुक्रमानि का आभार विक्त करते हुए फिर्तिक चिन ने वंशॉल भीट कर स्वागत किया नंगरपालका अद्यक्ष ने कहा कि नगर कुश्वक्श असाब बनाने और नगर की सेवा के लिए वे अपना पूर्ण युगदान करेंगी। वा अन्य समस्याओं का सुनियुजद तरीके से समाधान हो सके। चमोली से एमकेन यूज़ की डेक्स्क रिपोर्ट। नगरपाल का किच्छा छेतर की नमनिर्वाची सवासाथ सूरज मुखी का शपत ग्रेंट पाल का परशर में आयएत हुआ। नगरपाल का यूग गुर्मी सिंग ने नमनिर्वाची सवासाथ सूरज मुखी को पदेवं गोपनिता की शपत ग्रेंट ग्रेंट परशर मुखी का कि मेरे बाड़ की जनता ने मुझे जिम्मेदारी दी है। मैं उस जिम्मेदारी का पूरी निष्टावाई इमानदारी से निर्वाहन करूंगी। मैं पूर विधायक राजे शुक्रा ने नम निर्वाची सवासाथ सूरज मुखी को बधाई देते हुए का कि नगर के बाड़ नमबर दो की जनता ने भाजपा प्रत्यास्ती के पक्स में भारी मत्तान कर इस्पष्ट कर दिया है कि जनता भाजपा के साथ है। किच्छा से बेद प्रकासी आदब की रिपोर्ट। की बेटियों से मुलाकात की। की बेटियों से बेटियों से बेटियों से बाड़ दो की जनता भाजपा के साथ है।